स्टूडेंट्स इस वीडियो में हम सेखेंगे कि CBSE के पोर्टल से क्लास 10 और 12 के रोल लंबर कैसे हम फाइंड आउट करें सो फर्स्ट अफॉल आपको गूगल पर सर्च करना है CBSE और आपके बास यहाँ पर CBSE की साइट आएगे cbse.go.in इस पर क्लिक करने के बाद आपका यह पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको देख सकते हैं रोल लंबर Finder 2021 इस पर आपको क्लिक करना है then server 1 और server 2 server 1 अभी काम नहीं कर रहा है तो हमें server 2 पे क्लिक करना है server 2 पे क्लिक करने के बाद आपका यह पेज ओपन होगा candidate name, father's name, mother's name and date of birth तो students यहाँ पर main ध्यान रखने वाली बात है यहाँ पर आपको वही data फिल करना है जो अपने registration की time पे फिल किया था, means आपका जो registration में जो data फिल किया हुआ है वही details, वही spelling आपको यहाँ पर फिल करनी है, क्योंकि काफी सारे बच्चे जब यहाँ पर details fill up करके submit कर रहे हैं तो वह अपना roll number find out नहीं कर पार है तो इसका क्या मतलब है कि वह अपने details सही तरीके से fill up नहीं कर रहे हैं, मतलब कहीं न कहीं वह mistake कर रहे हैं या तो DOB डालने में, या फिर father's name, mother's name, या फिर खुद के नाम में कोई spelling error होगा तो यहाँ पर हम आपको एक student का roll number find out करके दिखा देता हूँ उसके बाद आपको पता चलेगा कि किस तरीके से हमें roll number find out करने है आपको देख लेना है जब आप type करेंगे तो auto correction ना हो मतलब आप यहाँ पर डाले कुछ और वहाँ पर spelling कुछ और हो जाए और एक बात का ध्यान रखना है जब रवीदास से आप अगर tab मारेंगे तो यहाँ पर अपने आप space यहाँ पर आ जाता है तो space को आपको खटा देना है ठीक है इसके बाद father's name में भी हमें ध्यान से fill up करना है और उसके बाद में डी ओ बी में आपको ध्यान रखना है डी डी एम एम एंड वाई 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 और बीच में आपको slash डालना है ठीक है तो 18 22004 अब आपको यहाँ पर search करना है data search करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर इस बच्चे के roll number आ गए है आप इसको download भी कर सकते हैं ठीक है download करने के बाद आपको यहाँ पर इस तरीके के page open होगा और यहाँ पर आप अपना roll number और सारी details check कर सकते है school को नाम भी check कर सकते है तो यहाँ पर आपको main क्या ध्यान रखना है main ध्यान रखना आपकी details डालते time ठीक है registration के time पर जो आपने details डाली होगी वही details आपको यहाँ पर भी fill करनी होगी otherwise वो data जो इस server पर data उससे match नहीं होगा ठीक है और उसी वज़े से आपको दिखा रहा है इस में आपको ध्यान रखना है ठीक है so that's all for today thank you so much